तो यार मैं आ चुका हूँ एक और न्यू gameplay वीडियो के साथ। तो आज हम खेलेंगे scary teacher 3D। तो यार इस game के अंदर एक बहुत ही खौफनाक teacher होती है जो कि बच्चों को पंखे में लटका लटका करके पनिशमेंट देती है, और ना जाने इस teacher ने कितने बच्चों के ऊपर अत्याचार किया है। तो आज हम इस teacher से बदला लेने वाले हैं। जैसे कि यार आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इसने निक को कैसे पंखे में लटका रखा है और निक के ऊपर कितना चिल्ला रही है।
How dare you throw me in my class, you idiot.
तो भाई आप लोग यार समझ सकते हो इस teacher ने इन बच्चों के ऊपर कितना ज़्यादा जुल्म किया होगा।
I will punish you today, you idiot.
तो आज हम इस game के अंदर इस बेला teacher की बैंड बजाने वाले हैं। यहाँ पर तो गाइस अभी हमारा निक सपने देख रहा था और गाइस सपने में उसने देखा अपने आप को पंखे में लटका हुआ।
This bag is too scary.
मतलब कि यार गाइस हमारे निक को बहुत ही बुरा सपना आया।
I should put it in the punishment bag.
तो चलो गाइस हमारे निक की यहाँ पर नींद पूरी हो चुकी है और हमारा निक यहाँ पर उठ चुका है।
Mom must have made breakfast for me. Let's brush teeth first.
तो भाई सुबह सुबह उठने के बाद भाई चलते हैं भाई सबसे पहले अपने दांतों को साफ करने के लिए, मतलब कि गाइस ब्रश करने के लिए, क्योंकि यार सुबह सुबह तो यार सभी को ब्रश करना चाहिए। तो भाई हम भी अपने निक को ब्रश करवाते हैं। वैसे तो यार गाइस ये game जो है ना भाई पूरा का पूरा सिमुलेटर जैसा है, सेम वही है जैसा कि हमारा scary teacher 3D होता है। तो भाई ये रहा हमारा बाथरूम और भाई यहाँ पर जाकर के मैं सबसे पहले अपने दांतों को साफ करता हूँ। तो गाइस यार अगर आपने अभी तक हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार सबसे पहले आप लोग हमारी इस वीडियो को लाइक करो, और यार गाइस अगर आप लोग चैनल पर न्यू हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगर गाइस यार आपको पबजी वगैरह game की वीडियो देखना पसंद है तो भाई मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, वहां से जाकर के आप लोग पबजी की भी वीडियो देख सकते हो।
Fresh brush. Now I should go and eat breakfast.
तो भाई मेरे निक ने यहाँ पर अपने दांतों को साफ कर लिया है। अब भाई जाता हूँ किचन के अंदर, भाई वहां पर जाकर के थोड़ा बहुत खाना पीना खाता हूँ, और भाई खाना पीना खाने के बाद जाता हूँ फटाफट से स्कूल। अगर गाइस इस बार मैं स्कूल जाने में लेट हो गया ना तो भाई वो teacher यार मेरे को फिर से पंखे में लटका देगी। और गाइस यार खाने में है मेरा फेवरेट चिकन, जो कि यार मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है।
Wow. Mom made my favorite chicken drumsticks for me.
तो भाई मैं फटाफट से यहाँ पर अपना ब्रेकफास्ट करता हूँ और भाई निकलता हूँ जल्दी से स्कूल के लिए। तो भाई यार मेरे को लेट ना हो जाए यहाँ पर जरा सा भी। ओ नो यार गाइस आज मैं फिर से लेट हो गया। यार मेरे को लगता है यार आज वो teacher मेरे को फिर से पंखे में लटका देगी।
Oh no.
मतलब कि यार गाइस मेरे साथ ऐसा क्यों होता है हमेशा, जब भी यार मैं नाश्ता करने के लिए बैठता हूँ यार मैं हमेशा स्कूल के लिए लेट हो जाता हूँ।
I'm again late from school. Now teacher will punish me in real too.
तो यार गाइस यार मतलब कि यार मेरे साथ बहुत बुरा हो गया, आज वो teacher मेरे को फिर से पनिशमेंट देगी।
Now I should pick my bag from my room and go to school immediately.
तो यार जल्दी से चलता हूँ भाई रूम के अंदर, अपना बैग पैक उठाता हूँ और भाई बैग उठा करके ना जल्दी से जाता हूँ स्कूल के अंदर, क्योंकि यार मैं ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुका हूँ। तो भाई जल्दी से चलता हूँ अपने रूम के अंदर, क्योंकि यार मैं जल्दी से अपना बैग भी ढूंढ रहा है, मेरे को पता नहीं कहाँ पर चला गया मेरा बैग। यार इस कमरे के अंदर ही होगा शायद। हाँ यार वैसे इसका घर बहुत बड़ा है यार, मेरे को अच्छा लग रहा है इसका घर। तो यार मेरे को बैग ढूंढना है फटाफट से, कहाँ पर गया मेरा बैग, बैग बैग किधर है? हाँ गाइस यार मेरे को बैग मिल चुका है।
Ready. Let's go to school now.
और यार गाइस मेरा निक यहाँ पर पूरी तरीके से तैयार हो चुका है स्कूल जाने के लिए। तो भाई अब फटाफट से चलता हूँ घर के बाहर और भाई जाता हूँ स्कूल, क्योंकि यार मैं ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुका हूँ। अगर गाइस मैं और ज़्यादा लेट हो गया ना तो भाई वो teacher तो यार इस बार मेरे को पक्का पंखे में लटका देगी। और यार गाइस मेरे को पंखे में लटकने से बहुत ही ज़्यादा डर लगता है। तो गाइस यार मेरे को यहाँ पर घर से बाहर जाने का रास्ता नहीं मिल रहा है, भाई मैं कहाँ को जाऊँगा घर से बाहर? हाँ गाइस यार मेरे को घर से बाहर जाने का रास्ता मिल गया है, अब भाई इसी रास्ते से जाता हूँ मैं घर के बाहर। ओ नो गाइस आप लोग यार यहाँ पर देख सकते हो, मेरा मतलब गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हो यार मेरे घर के बाहर ही स्कूल है। भाई यार कितनी अजीब बात है ना गाइस, मतलब कि घर से बाहर निकलो और भाई स्कूल के सामने एकदम पहुंच जाएंगे। यार और किसी game के अंदर तो ऐसा नहीं होता है भाई, इसी game के अंदर ऐसा हो रहा है। मतलब कि यार ये तो मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और यार गाइस यहाँ पर ही बच्चे क्यों खड़े हैं? लगता है यार गाइस मैं स्कूल जाने में लेट नहीं हुआ भाई, अभी तो टाइम दिखे है स्कूल जाने का।
यार बच्चे यहाँ पर ये कैसे रो रहे हैं भाई, मेरे को नहीं पता यार ये हंस रहे हैं या रो रहे हैं, इनका तो हंसना भी एक ही है और रोना भी एक ही है। तो भाई यार छोड़ो यार इनको, चलते हैं क्लासरूम के अंदर और भाई वहाँ पर जाकर के अभी तो मेरे को अपनी क्लास भी ढूंढनी है जहाँ पर मेरे को जाकर के बैठना है। तो यार चलता हूँ जल्दी से फटाफट से अपनी क्लास के अंदर। तो भाई यार यहाँ पर तो यार स्कूल जो है ना गाइस ये बहुत ही बड़ा है। तो भाई मेरे को नहीं पता यार इस मेरा क्लास कहाँ पर होगी। और भाई ये कौन है यार इस गेम के अंदर, ये कौन जा रही है यार गाइस? मतलब कि यार गाइस मेरे को लगता है ये टीचर तो नहीं है। नहीं यार ये टीचर नहीं है भाई, ये तो मेरे को स्टूडेंट ही लग रही है। तो चलो भाई चलता हूँ फटाफट से अपने रूम के अंदर और भाई वहाँ पर जाकर के अपनी क्लास के अंदर बैठ जाता हूँ मैं। अगर गाइस मैंने इस गेम के अंदर और भी लेट कर दिया ना तो भाई वो टीचर ना भाई मेरे ऊपर सोटी फेरेगी, मतलब कि बहुत बुरी तरीके से मारेगी मेरे को वो टीचर। और गाइस अगर उस टीचर ने मेरा ज़्यादा दिमाग खराब कर दिया ना तो भाई मैं उस टीचर को छोड़ूंगा नहीं। आपको तो पता है यार आप लोगों का भाई dynamo spider इन सब की बैंड बजाने में एक्सपर्ट है। तो भाई चलता हूँ फटाफट से इस क्लास रूम के अंदर। ओ नो गाइस यार इस क्लास रूम के अंदर तो ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे हैं, मतलब कि यार गाइस आप लोग देख सकते हो यार इस क्लास के अंदर कितने सारे बच्चे हैं। ओ नो यार गाइस मैं फिर से लेट हो गया। अब देखता हूँ यार ये टीचर मेरे साथ क्या करती है। यार गाइस आप लोग देख सकते हो यार इस टीचर जो है ना मेरे ऊपर कितना चिल्ला रही है।
May I come into class teacher?
मतलब कि गाइस यार आप लोग देख सकते हो अभी तो मैं क्लास के अंदर भी नहीं गया और इस टीचर ने मेरे ऊपर गुस्सा करना स्टार्ट कर दिया।
Why are you late again? Come in, I will punish you now.
तो चलता हूँ फटाफट से क्लास के अंदर। और गाइस ये टीचर मेरे को बोल रही है अगर तू डांस करेगा तो मैं तेरे को छोड़ दूंगी, अगर तूने डांस नहीं किया तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी।
Show me some dancing skills.
तो मेरा निक यहाँ पर डांस करने लग गया, क्योंकि यार मेरे को तो क्लास के अंदर बैठना है ना भाई, तो ये तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो भाई अभी तो सह रहा हूँ भाई इसकी बात में। भाई इस टीचर ने मेरा यहाँ पर दिमाग खराब कर दिया भाई।
Now go to your chair.
अब इस टीचर को मैं छोड़ूंगा नहीं, क्योंकि भाई इसने मेरे को डांस करा दिया और जो कि यार मेरे को डांस करना बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है।
Revenge.
तो भाई फटाफट से बैठता हूँ अपनी डेस्क के अंदर।
Revenge. Revenge.
तो गाइस यार अब बहुत ही हो गया यार, इस टीचर ने यार मेरे को बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया भाई।
Get ready let's go.
यार पहले इसने मेरे को पंखे में लटका दिया था और भाई इस बार तो इसने मेरे से डांस ही करवा दिया। तो भाई अब आप लोग देखना मैं क्या करने वाला हूँ इस टीचर के साथ। सबसे पहले तो गाइस मैं इस टीचर के साथ एक बहुत बड़ा प्रैंक करने वाला हूँ, जो कि यार आप लोग देख करके चौंकने वाले हूँ। तो चलता हूँ भाई फटाफट से स्कूल के अंदर, क्योंकि यार इस टीचर जो है ना अभी क्लास के अंदर जा ही रही है। तो एक काम करता हूँ भाई फटाफट से जाता हूँ स्कूल के अंदर और भाई वहाँ पर जाकर के ना एक कोई ऐसी चीज़ ढूंढता हूँ जिससे मैं इस टीचर की बैंड बजा सकूँ। तो भाई मेरे को पता है मैं इस टीचर की बैंड किस चीज़ से बजा सकता हूँ, बस आप लोग देखते रहो। और यार ये बच्चे यहाँ पर फिर से ऐसे ही खड़े थे, चलो छोड़ो गाइस, अब चलता हूँ फटाफट से अपनी क्लास के अंदर। क्लास के अंदर नहीं गाइस यार मेरे को एक चीज़ ऐसी ढूंढनी है जिससे मैं इस टीचर की बैंड बजा सकूँ। तो भाई क्या होगी ऐसी चीज़, वो क्या होगी? तो चलो यार गाइस वो तो वहीं पर जा करके पता लगेगा। आप लोग यार यहाँ पर देख सकते हो ऊपर यार टीचर जा रही है, मतलब कि गाइस मेरे को नहीं पता वो टीचर आ रही है या फिर जा रही है, यार वो तो ऊपर जाकर के पता लगेगा, या फिर वो जब वो टीचर मेरे पीछे पड़ जाएगी, ठीक है। तो भाई अभी मैं यहाँ से इस जीने के ऊपर को जाता हूँ, मतलब कि इस दूर के ऊपर को जाता हूँ और भाई ऊपर जाकर के ना अपनी वो कोई ऐसी चीज़ ढूंढूंगा भाई मैं जिससे मैं इस टीचर की बैंड बजा सकूँ।
गाइस मैं क्या ढूंढूं भाई, क्या ढूंढूं? मैं माउस ट्रैप ढूंढूं या फिर भाई ऑयल की सीसी? हाँ गाइस यार मैं सबसे पहले एक ऑयल की सीसी ढूंढता हूँ। तो भाई यार मेरे को यहाँ पर एक ऑयल की सीसी मिल चुकी है। तो भाई अब मैं इस ऑयल को जो है ना scary teacher के रास्ते में डाल दूंगा, जिससे भाई scary teacher आएगी ना तो भाई वो scary teacher इस ऑयल पर रपट करके गिर जाएगी और भाई उसकी बैंड बच जाएगी। ओ नो गाइस यार मेरे को scary teacher ने देख लिया, मेरे पीछे पड़ चुकी है। तो भाई फटाफट से यहाँ से निकल लेता हूँ। अगर भाई मैंने यहाँ पर लेट कर दिया ना तो भाई scary teacher मेरी बैंड ही बजा देगी यहाँ पर। तो भाई फटाफट से आगे जाकर के इसके रास्ते में अपना ऑयल डाल देता हूँ मैं। तो भाई आ चुका हूँ मैं इस रास्ते के पास। अब भाई यहाँ पर मैं फटाफट से इस ऑयल को डाल देता हूँ। और गाइस अगर मैंने यहाँ पर लेट किया ना तो भाई वो teacher मेरे को यहीं पे आकर पकड़ लेगी। तो भाई मैंने यहाँ पर ये ऑयल डाल दिया है। अब भाई यहाँ से कहीं को छुप जाता हूँ मैं, जिससे भाई वो teacher मेरे को देख ना पाए, ठीक है। तो भाई कहाँ पर छुपूँ मैं, कहाँ पर छुपूँ? हाँ गाइस यार मैं यहाँ पर इसी रूम के अंदर छुप जाता हूँ, ठीक है। अब गाइस आप लोग देखना क्या होने वाला है। मतलब कि यार गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हो teacher आ रही है। ओ नो गाइस कैसे रपट गई यार ये teacher, मतलब कि गाइस इसकी कैसे बैंड बज गई। आप लोग यार यहाँ पर देख सकते हो बच्चे कैसे हंस रहे हैं इसकी, इस teacher के ऊपर। तो भाई यार इस बार तो हमने इस teacher की बैंड ही बजा दी, ठीक है। तो यार ये वाला लेवल हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो भाई अब स्टार्ट करते हैं हम दूसरा लेवल। तो गाइस यार आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारा ये हमारी teacher जो कि बच्चों को पढ़ाने आ रही है, ठीक है। तो आज हम इस teacher के साथ एक और प्रैंक करने वाले हैं। तो भाई इस प्रैंक के अंदर हमें क्या करना है, भाई हमें एक माउस ट्रैप ढूंढना है और उस माउस ट्रैप से इस scary teacher की बैंड बजानी है। तो भाई हमें एक माउस ट्रैप ढूंढना पड़ेगा। तो चलता हूँ भाई फटाफट से क्लासरूम के अंदर। और भाई ये तो बहुत अच्छी बात है भाई हम स्कूल के पास ही हैं, तो भाई हमें ज़्यादा दूर भी नहीं है हमारा स्कूल। तो भाई इसी स्कूल के अंदर हम एकदम चले जाएंगे और अपना माउस ट्रैप हम ढूंढ लेंगे, ठीक है। तो भाई मेरे को पता है यार इस माउस ट्रैप इस teacher ने कहाँ पर छुपाया होगा। भाई जहाँ तक का मेरा अंदाजा है भाई इस teacher ने भाई माउस ट्रैप इन्हीं दोनों के कमरों के अंदर कहीं ना कहीं तो छुपाया होगा। भाई आप लोग यार यहाँ पर देख सकते हो स्टूडेंट कैसे जा रही है, माउस ट्रैप कहाँ पर होगा, कहाँ पर होगा। हाँ गाइस यार मेरे को एक चीज़ यहाँ पर चमकती हुई चीज़ दिख रही है, शायद यहाँ पर होगा माउस ट्रैप। तो गाइस लगता है मेरे को यही होगा यार, यही होगा। हाँ गाइस यार यही है वो माउस ट्रैप। तो भाई अब इस माउस ट्रैप को लेकर के चलता हूँ मैं teacher के पास, जहाँ पर भाई teacher मेरे को पढ़ाती है और भाई teacher जहाँ पर अपनी बुक को पढ़ती है। तो गाइस जैसी teacher अपनी बुक को उठाएगी ना तो भाई उसका हाथ इस माउस ट्रैप के अंदर भिज जाएगा और उस इस teacher की वहां पर बैंड बज जाएगी। तो भाई चलता हूँ फटाफट से अपनी क्लास के अंदर और भाई वहां पर जाकर के इस माउस ट्रैप को मैं रख देता हूँ। मेरे को नहीं पता यार गाइस वो teacher कहाँ पर है, अभी तो यार मैप में मेरे को पता नहीं कहाँ पर दिख रही है वो teacher. तो यार मेरी क्लास भी यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, तो आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका हूँ क्लास के अंदर। अब भाई फटाफट से अपने माउस ट्रैप को यहाँ पर छुपा देता हूँ मैं। तो भाई इस बुक के अंदर रख देता हूँ मैं। और गाइस मैंने यहाँ पर अपना माउस ट्रैप रख दिया है। अब भाई बैठता हूँ फटाफट से अपनी सीट के ऊपर, क्योंकि यार अभी तो मेरे को मजा देखना है यार इस teacher की बैंड जो बजनी है। अब आप, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारी teacher यहाँ पर आ रही है। तो भाई अब देखना कितना मजा आएगा। मेरा नहीं कि यार गाइस यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हंस रहा है, क्योंकि भाई उसने इसकी teacher के साथ दूसरा प्रैंक, प्रैंक किया है। तो भाई आ चुकी है हमारी teacher. अब देखना भाई क्या होने वाला है इस teacher के साथ। जैसी भाई ये बुक उठाएगी तो भाई अब देखना भाई क्या होने वाला है इसके साथ। यहाँ पर गाइस अभी ये बुक उठाने वाली है।
उठाने वाली है भाई बुक, उठा भाई टीचर जल्दी से उठा, मेरे को तेरे को ऐसे देखा नहीं जाता।
First class have attendance.
ओ नो गाइस भीज गया भाई इसकी उंगली, कैसे चिल्ला रही है भाई ये, कितनी तेज तेज रोल मचा रही है। तो भाई यार मेरे को ये प्रैंक करने में मज़ा ही आ गया।
My hand, my hand, oh it hurts so bad.
तो गाइस है ना कमाल का प्रैंक। तो भाई यहाँ पर जो है ना गाइस हमारा ये वाला लेवल लगभग कंप्लीट हो चुका है। तो भाई अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट लेवल। तो गाइस नेक्स्ट लेवल थोड़ा ज़्यादा अच्छा होने वाला है, क्योंकि भाई इस लेवल में ये scary teacher जो है ना भाई आइसक्रीम रख रही है अपनी।
I will enjoy my favorite soup in the break.
तो भाई इस scary teacher ने यहाँ पर अपनी आइसक्रीम रख दी है, जो कि भाई ये अपने लंच में खाएगी, ठीक है।
Wait for me here.
तो भाई अब मेरे को कुछ ऐसा करना है जिससे भाई ये scary teacher जो है ना इस आइसक्रीम को खा ना सके। मतलब कि गाइस इस आइसक्रीम में जो है ना भाई मैं मिर्ची डाल दूंगा, जिससे भाई ये आइसक्रीम खाएगी ना तो भाई इसकी ऐसी की तैसी लग जाएगी, मतलब कि भाई इसके कानों में को धुआं ही निकल जाएंगे। तो भाई मैं फटाफट से कोई ऐसी चीज़ ढूंढता हूँ घर के अंदर जा करके जिससे भाई मैं इसके आइसक्रीम में डाल सकूँ। हाँ गाइस यार मैंने भी आपसे कहा तो था भाई मिर्ची ढूंढनी है मेरे को, तो यार मिर्ची यहीं कहीं होगी। तो यार गाइस मेरे को यहाँ पर मिर्ची मिल गई है। तो भाई अब इसको लेकर के चलता हूँ मैं स्कूल के अंदर, और भाई वहाँ पर जाता हूँ मैं मिष्टी के घर के अंदर। वैसे तो यार गाइस आप लोग देख सकते हो मेरे निक का घर जो है ना भाई बहुत ही बड़ा है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा सामान रखा हुआ है, और भाई यहाँ पर रखी हुई है एक्सरसाइज मशीन वगैरह, और आगे एक बहुत बड़ा घर भी है, ठीक है। तो यार हम जाएंगे नेक्स्ट लेवल में आगे। तो भाई फिलहाल तो चलता हूँ मैं स्कूल के अंदर। तो भाई स्कूल मेरा बिल्कुल पास में, आप लोग देख सकते हो यार मेरे घर के बिल्कुल करीब ही है स्कूल। तो भाई वहाँ पर तो मैं अभी पहुँच जाऊँगा, देखो भाई मैं पहुँचने वाला हूँ वहाँ पर। तो भाई यार मेरे को वहाँ पर जाने में ना गाइस मज़ा ही आ जाएगा। मतलब कि गाइस ये जो मैं लास्ट वाला प्रैंक कर रहा हूँ ना इस टीचर के साथ, तो यार ये प्रैंक थोड़ा हाई लेवल का होने वाला है। और ये बच्चे यहाँ पर कैसे खड़े हैं बेचारे, इतने मासूम बच्चे हैं। इस टीचर ने इन बच्चों को पर कितना ज़्यादा जुल्म किया है। तो भाई आज तो मैंने इस टीचर की दो बार बैंड बजा दी है, अब भाई तीसरी बार इस टीचर की बैंड बजने वाली है। तो चलता हूँ भाई फटाफट से अपनी क्लासरूम के अंदर। नहीं नहीं गाइस क्लासरूम के अंदर नहीं छुपा रखा होगा उसने अपने खाना। हाँ गाइस यार पता है मेरे को यार क्लासरूम के अंदर ही छुपा रखा है। तो भाई क्लासरूम के अंदर ही चलता हूँ भाई उसका खाना ढूंढने के लिए, मतलब कि गाइस उसकी आइसक्रीम ढूंढने के लिए। और भाई वहाँ पर जाकर के ना उसके आइसक्रीम में मिर्ची डाल दूंगा मैं। हाँ गाइस मैं बिल्कुल करेक्ट रूम के अंदर आ चुका हूँ। अब भाई फटाफट से इसके आइसक्रीम के अंदर मिर्ची डाल देता हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पर मिर्ची डाल दी है। अब भाई फटाफट से सीट के ऊपर बैठ जाता हूँ मैं। अब देखना गाइस यहाँ पर क्या होने वाला है, आप लोग यार यहाँ पर देख करके चौंक जाओगे। तो भाई आप लोग यहाँ से ध्यान से देखो। तो गाइस यहाँ पर scary teacher की बैंड बज गई भाई, इसके कानों में कुछ धुआं निकलने स्टार्ट हो गए। देखो भाई यार यहाँ पर इसकी बैंड बजाने में मेरे को मज़ा ही आ गया। तो गाइस यार बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो यार इसी बात पर वीडियो को लाइक करना, और यार चैनल पर नहीं हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं हम अपनी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।